भिसमलाय रख्मार र pigment माइने है विसमार हो नासर सिथ खान नम्हेश्भारिक्षर के इस बभारा तो आज का मारा टॉपिक चुहेँ वह सेंट फोला हुथ था जो थूंस पर कि छी और चप्टर का नेम था हमारे पास में ये रॉफ लोकेशन डैट इस चप्टर नमबर थ्री और लेक्टर नमबर तू आज की लिख्टर के कॉंटेंट्स में मैं डिसक्स करूंगा फस्ट अफॉल अर्थमेटिक मीम बाइ शॉटकट मेथड और उन गुरूप बेटा के और इसके लिए एक्सराइस को स्ट्रीपांट बन जो है वो डिसक्स करेंगे दें फिर सेकंड नमबर पे मैं डिसक्स फॉर शॉर्टकट मेथड के लिए 3.3a तुस्टुट्स हम देखते हैं आज का टॉपिक अर्थमेटिक में फॉम अंगृप डेटा बाइ शॉर्टकट मेथड तुस्टुट्स नोग स्टाट करते हैं शॉर्ट फॉर्मूलर्स फॉर्पॉर्टिंग अर्थमेटिक मीम तो इसके लिए हम जो डिएशन यूस करेंगे वह आप लोग तो आप लोग जो है वो यह कर सकते हैं कि जब भी आपके पास एक साई की वेल्यूस और फॉर्ट वेल्यूस है बहुत जादा लार्ज हो जाएं तो आप लोग जो है वो यूज शॉर्टकट मेथड फॉर्टमेटि आपके पास D I D stands for deviations or X is my data set is any constant or you can use any constant value from X values तो X कोई वेल्यूस तो X में से कोई वेल्यूस तो है वो आपरो constant value को use कर सकते हैं if the constant value is not given तो right side पे मैंने इसका formula जो है वो discuss किया है तो arithmetic mean by shortcut method और इसका second name जो है वो arithmetic mean by change of origin for ungroup data तो यह हमारे फास formula है students X bar equal to A A is any constant or sum plus summation D I or divided by summation N तो D स्यो है वो strands for deviations D equals to X minus A तो हम अपने data को transform करेंगे X से D में और तो यह वेल्यूस तो हम अपने data को transform करेंगे X से D में और तो यह वेल्यूस आपने यह फॉर्मूला पर arithmetic mean or simply can you can write as A plus submission D over N तो students आपने यह फॉर्मूला जो है इसको आपने याद रखना है X bar equal to A plus submission D over N तो यह आपका shortcut method का formula है arithmetic mean जो है इसका second name arithmetic mean by change of origin exercise question 3.1 by shortcut method जो है इसको start करूंगा और यह question जो है और मैंने आपके लेक्ट नबर वन फस्ट लेक्ट में दिया था जो कि हम लोग डिरेक्ट में से मीन को calculate कर रहे थे तो यहां पे भी हम लोग जो है वो same जो है वो मीन की value को find करेंगे using shortcut method एक्सेसाइस का question find the arithmetic mean from the following values हमें कुछ वेल्यूस है यहां पर कुछ में जो है यहां पर कुछ में गिवन है और हम लोगोने में की value को calculate करना है using shortcut method shortcut formula तो मेरे पस वेल्यूस जो है वो X values given है आपने इंको X values का name जेना है और इसको सबसे पहले हम first of all इसको column में write करेंगे तो मारे पास X की values 184, 191, 172, 168, 187, 189, 196, 189, 193, 195 और submission X जो है इसको already हम find कर चुके थे lecture number 1 में 1864 और right side में यहां पर देखें तो direct method से mean जो है already हम calculate कर चुके थे इसका submission X over N और वो मेरे पास mean जो है 186.4, 186.4 Now we have to calculate the arithmetic mean by shortcut method और इसके लिए हमें अपने data को transform करना होड़ेगा और D में और D is the deviation, deviation stands for X minus A यानि हम लोग अपनी X values को किसी भी constant value से deviate करेंगे और यहां पर कोई भी constant value आप खुछ से assume कर सकते हैं और या आपको जो है वो question में given भी हो सकती है तो मैंने यहां पर जो constant value जो है वो खुछ से assume की है 180 तो यह है मेरी A की value constant और यह approximately यहां पर अगर आप देखें X values में मैंने कैसे इसको choose किया है तो सबसे जो highest value है मेरे पास maximum value data set के अंदर X values में 195 है और lowest observation जो है यहां पर अगर आप देखें तो X values में हम find करें तो यह मेरे पस 168 है और इसकी आप लोग इसमें कोई भी middle value 184 भी select कर सकते थे लेकिन मैंने यहां पर इसकी round value जो है 180 select ही है जो कि X values में जो present तो नहीं है रिख लिए है कि इसको मैंने select किया जा सकता है तो आप इसमें कोई भी any value choose कर सकते हैं X में से कोई ने constant value लेकिन best way यही है कि आप लोग जो है को इसकी middle value को select करें तो 168 minimum value है और 195 जो है इसकी highest value है तो इसका minimum approximately 180 मैंने select कर लिया है और हर value जो है और मैं जो इस से subtract करूँगा तो एक round value है तो इसमें मेरी subtraction जो है 184 minus 180 which is equal to 4 191 second value है X की और 191 को minus करेंगे 180 से answer is 11 then फिर 172 है next value 172 minus 180 which is equal to minus 8 फिर 168 168 minus 180 answer is minus 12 then 187 minus 180 answer is 7 ठीक है 189 minus 180 answer is 9 196 minus 180 answer is 16 189 minus 180 9 है answer 193 minus 180 answer is 13 and 195 minus 180 answer is 15 तो ये मैंने सारी की सारी डी की values को find कर लिया है और ये डी के column को then then फिर आपने using calculator जो है इसको subtract करना है जो इसमें values जो है माइनस हो रही है माइनस करना है subtract करना है और बाकी values को आपने add करना है तो इसका final जो solution आएका submission D का which is equal to 64 so submission D equal to 64 और then फिर हम लोग use करेंगे shortcut method का formula और ये मेरे पास formula जो है x bar equal to a plus submission D over n a constant थी value 180 अपक करते हैं क्यूंकि हमने 180 को select किया है यहां पे submission D जो है वो आपके पास 64 आया है और number of observations मेरे पास 10 है 10 number of observations है first of all आपने डिमेंस रूल को follow करना है तो पहले आपने 64 को divide करना है 10 पे उसके बाद आपने जो भी answer आएगा calculator में उसमें add करतेंगे 180 तो देन फिर आपके पास जो answer final answer जो बन रहा होगा 186.4 which is equal to the direct method के जो आपके answer था mean का उसके बिल्कुल as it is equal आएगा तो यह मैंने हाँ पे दोनों answers को जो है वो parallel show कर दिया है तो यह था मारा आज का ungroup data से shortcut method से मैंने mean को calculate किया है same same questions के उपए तो यह आपके पास यगीन आपको यह समझ आ गया होगा now students we start arithmetic mean from un from group data by shortcut method the short formulas for computing arithmetic mean from un from group data तो same concepts हम लोग यूज करेंगे जब हमार बस x और f की values जो है वो जादा large हो जाएंगे तो हम लोग जो है वो अपने data set को जो है वो हमने grouped किया होगा और हम लोग जो है वो यहां पे यूज करेंगे arithmetic mean by shortcut method because of the x values and f values are large to considerable time can be saved by taking deviations from the assumed mean right side पे इसका formula जो है इसको मैंने explain कर दिया arithmetic mean by shortcut method और by change of origin for group data तो x bar जो है वो आपके पास बराबर होगा a constant जो आपने deviate करना है अपने data set से उसको formula में add कर देंगे balance out करने के लिए और submission f d का column जो आप prepare करेंगे उसको corresponding frequencies सब्सक्राइब करना पड़ेगा दैन उसका taking sum or divided by submission f which is equal to n जो के total number of observations होगे मारे पस तो you can write simply as a plus submission d over submission f d over submission f तो यह मेरे पास students में का formula है x bar तो यह आपने final जो है याद रखना है x bar equal to a plus submission f d over submission f students arithmetic mean by shortcut method for group data के लिए मैंने exercise question 3.3a ही को use किया है जो के हमने direct method के लिए use किया था तो इस पर भी हम लोग जो है वह same answer को find करेंगे exercise question 3.3a calculate करेंगे arithmetic mean को for the following data के for the following data using shortcut method तो आपके पास different classes जो है वो given है और with corresponding frequencies तो यह आपके पास data जो है वो class limits का given है और this is the group data और इसके हम लोग जो है वो arithmetic mean को calculate करेंगे by using shortcut method तो students first of all और आपने अपने dataset को जो है वो column में write करना है तो यह आपको classes जो है वो different classes को first column में second frequencies given ती उसको मैंने second column में write कर लिया तो यह आपके पास यहाँ पर class limits है इसको आप c dot l की heading भी दे सकते हैं class limits है और इसके corresponding आपको frequencies given है सबसे पहरे हम लोग according to formula जो है वो अपना class mark को find करेंगे और class mark is denoted by x तो x जो है वो अल्रेडी इसको हम लोग discuss कर चुकिए है कि you can calculate the x by adding both the limits यानि आपने 1 plus 5 both the limits means lower and upper limit को add करेंगे और 2 पर divide करेंगे answer is 3 इसे similarly 6 plus 10 divided by 2 answer is 8 और आपने इसमें interval जो है 5 का है हमारी consecutive classes के दर्मेंद में तो हम 5 5 जो है वो vertically जो है add करते जाएंगे तो यह आपके पास यहां पर mid points जो है prepare हो जाएंगे तो x के बाद हमने अपने data को transform करना है d में d का formula जो है वो हम जानते है d equals to x minus a और इसमें हम लोग जो है deviations लेंगे from constant a से और a जो है वो आपको यह भी middle value जो है वो select कर सकते हैं x में से तो यह मैंने यहां पर a जो है वो इसको denote किया है 23 को तो x equal to a a equal to 23 तो x में से अगर आप select करते हैं तो आपका question जो है वो बहुत very simplified form में आ जाएगा तो 3 minus 3 minus 23 answer is minus 20 8 minus 23 answer is minus 15 13 minus 23 answer is minus 10 18-23, answer is minus 5, 23-23, 0, then 28 को minus करेंगे, 23 से answer आपका 5 आजाएगा, 33-23, answer is 10, और देन फिर 38 and 43 को minus करेंगे, 23 से constant values से तो ये आपके पास values minimize हो जाएगे, और D का column जो है, वो इस तरह से आपने prepare कर लेना है, then according to formula हमें FD का column जो है, वो prepare करना है, तो FD, F के column को D के column से multiply करेंगे, तो इनकी corresponding values को आपने multiply करना है, first value आपके पास frequency में 7 है, first class की, और D में आपके पास minus 20 है, तो answer आपके पास आजाएगा, minus 4, 140, 10 को multiply करेंगे, आप लोग, minus 15 से, answer is minus 150, 16 multiply by 10, which is 160, minus का sign के साथ, minus 160, similarly, 32 multiply by minus 5, minus 160, similarly आपने इनको complete करना है, F के column को D के column से multiply करना है, और then end पे आपने इसका submission find करना है, submission FD, और submission FD is equal to minus 325, तो इसमें add करने के बाद आपने जो इसमें minus sign वाली values है, इनको subtract करना है, और submission FD को find कर लेना है, which is equal to minus 325, submission FD. तो एकने करने नको इसमें लेना हो आपने सम्ज को अपने दो गता है, एक स्मिशन एप टी हमारा जो है वो माइनस वांट 25 था और समिशन एप एक वर टू 123 तो फिस्ट आप इसको डिवाइट करेंगे 325 दिवेड़े 123 और फिर फिर प्लस माइनस सब्टेक्ट करेंगे 23 से जो भी आंसर होगा और इसमें हमारे पास यहां पर अगर राइट साइट पर आप देखें तो मैंने यहां पर जो हमने से नबर वन में में कैलकुलेट किया थ अबर समिशन एफ इस ऑल्सो ट्वेटी पॉंट्री से तो यह हमने दोनों के फ्रम्लस से इसको कालेट करके मैंने आपको जो है यहां पर इसकी रियल पिक्चर जो है वह दिखा दिया कि यहां पे दोनों से हमने सेमीन को काल्कूलेट कर लिया लेकिन हमारे पास दी को टॉपिक बाई यूजिंग शॉर्टकट मेथेट तो सुद्स यह था आज को लेक्जर एथमेटिक मीन बाई शॉर्टकट मेथेट फॉम अंगूर्प डेटा तो उमीद है कि आपको यह समझ आ गया होगा इंशाला आपने इतना फीडबेक जुरूर देना है और चैनल को साथ मैं आपसे मुलागात होगी नेक्स ऐसे तक के लिए अल्हा आपिस